जय हिंद दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे हो गए, शानदार हो गए। दोस्तों जिस भर्ती का आप लोग वेट कर रहे थे ना, उसका नोटिस आ चुका है। दोस्तों मैं बात कर रहा हूं बीएसएफ के माध्यम से Capf Head Constable और दोस्तों इसके अलावा आपका एएसआई स्टेनो पोस्ट के लिए वैकेंसी का संपूर्ण जानकारी आपको देने वाले हैं। इस बार दोस्तों देखोगे ना, ये जो वैकेंसी निकली हुई है ना, बीएसएफ के माध्यम से नि-, निकाली गई है, मगर दोस्तों इसमें जितना भी अर्धसैनिक बल है ना, सबका दोस्तों आपका पोस्ट रहने वाला है। तमाम चीजें आपको बताऊंगा, पूरा डिटेल्स में आपको बताने वाला हूं, कंफ्यूज मत होइएगा दोस्तों। नोटिस भी आपको आगे दिखाऊंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आप लोग चैनल को जरूर SUBSCRIBE कीजिएगा। हम ऐसे ऐसे ही जो लेटेस्ट वैकेंसी निकलता है ना, उसका अपडेट आपको प्रोवाइड करवाते हैं। चैनल को जरूर SUBSCRIBE कीजिएगा। देखिए भाई, सबसे पहले कितना वैकेंसी है भैया, अच्छा खासा पोस्ट है, 1526 पोस्ट पर आपका नोटिफिकेशन निकला है। अप्लाई कब से हो रहा है भाई?
अब देखिए दोस्तों, जिन बच्चों को मॉक टेस्ट लगाना है ना, तो अभी टेक्स्ट बुक का शानदार ऑफर चल रहा है दोस्तों, HAPPY HOUR SALE चल रहा है, जिसमें टेक्स्ट बुक का पास प्रो है ना, एक साल का बात कर रहा हूँ दोस्तों, मात्र चार सौ छियासठ रुपये मिल रहा है। अंदीना छह सौ निन्यानवे इसका प्राइस होता है। इसके माध्यम से आप रेलवे का तमाम एग्जाम का मॉक टेस्ट लगा सकते हो, पुलिस दरोगा, बैंकिंग, एसएससी तमाम एग्जाम हो गए, या चाहे आप बीएसएफ का भी मॉक टेस्ट लगाना चाहते हो उसका भी लगा सकते हो। और अगर आप मेरा कूपन कोड SMART यूज करोगे ना, तो आपको बारह परसेंट का दोस्तों एक्स्ट्रा Discount मिल जाएगा। और दोस्तों टेक्स्ट बुक पास के बारे में जैसे कि मैंने आपको बताया, सात सौ प्लस अलग अलग एग्जाम का आप टेस्ट सीरीज लगा सकते हो, प्रीवियस ईयर पेपर लगा सकते हो, सत्रह हज़ार से ज़्यादा प्रीवियस ईयर पेपर भी डाउनलोड कर सकते हो, बारह प्लस अलग अलग लैंग्वेज मिल जाएगा। और करोड़ों बच्चे अटेम्प्ट कर चुके हैं और बीस लाख से ज़्यादा एक्टिव पास की यूजर है। और दोस्तों इंतजार क्या कर रहे हो, लिंक सब दोस्तों आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आज से जाइए, जो भी एग्जाम का आप तैयारी करो उसका मॉक टेस्ट लगाना स्टार्ट कर दीजिए।
9 जून से अप्लाई हो रहा है। लास्ट डेट की बात करें तो 8 आपका जुलाई तक आपका फॉर्म भरने का डेट है, ठीक है। अब इसमें देखो, जैसा कि मैंने आपको बताया ना, वैकेंसी तो नहीं, जो सारा जो प्रक्रिया करेगा ना दोस्तों बीएसएफ करेगा, ठीक है। मगर दोस्तों इसमें अलग-अलग आपका जो सीएपीएफ होता है ना, सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स, जिसमें दोस्तों केंद्रीय अर्धसैनिक बल जिसको बोलते हैं, उसमें ये वैकेंसी निकला हुआ है। अलग-अलग पोस्ट है। एक तो दोस्तों एससीएम का पोस्ट है, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल बोलते हैं, एक आपका एएसआई का पोस्ट है स्टेनो का दोस्तों। इसके अलावा देखोगे ना हवलदार का, जिसको जिसको क्लर्क भी बोलते हैं, वो सब सारा कुछ पोस्ट पर आपका निकला हुआ है। सारा जानकारी आपको देते हैं। पहले आपको कैटेगरी वाइज पोस्ट बताते हैं। जैसे सीआरपीएफ पे दोस्तों हेड कांस्टेबल का दो सौ बिरासी पोस्ट है, एएसआई स्टेनो का इक्कीस पोस्ट है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। बीएसएफ में तीन सौ दो और सत्रह पोस्ट हो गया। बाकी आईटीबीपी में हेड कांस्टेबल का दोस्तों एक सौ तिरसठ पोस्ट है, एक सौ तिरसठ और छप्पन आपका एएसआई में पोस्ट है, ठीक है। सीआईएसएफ भैया मस्त जॉब है, सीआईएसएफ चार सौ छियानवे सबसे ज्यादा और सबसे बड़ा वैकेंसी इसमें है दोस्तों, और एक सौ छियालीस आपका हो गया एएसआई स्टेनो में। बात करते हैं एसएसबी में पांच और तीन पोस्ट हो गया, और असम राइफल में केवल पैंतीस पोस्ट है आपका हेड कांस्टेबल में। तो ये दोस्तों आपका टोटल आप पोस्ट जोड़ोगे ना तो आप जोड़ लो पंद्रह से छब्बीस होता है, ये दोनों को मैं अगर प्लस करता हूं तो, ठीक है। इसमें ये चीज दोस्तों खास है, इसमें तो मेल का भी वैकेंसी है, फीमेल का भी वैकेंसी है, हम कैटेगरी वाइज आएंगे आपको दिखाएंगे। अब आपके मन में सवाल आएगा सर क्वालिफिकेशन क्या है, सिलेबस क्या रहता है, हाइट वगैरह क्या है, सारा कुछ आपको क्लियर करते हैं। देखिए ध्यान समझिएगा। सबसे पहले दोस्तों अगर हम बात करें ना इसमें भी क्वालिफिकेशन क्या है, अगर आप दोस्तों ट्वेल्थ पास हो, ठीक है, ट्वेल्थ पास, और ये वैकेंसी दोस्तों आपको मैं बता दूं ऑल इंडिया दोस्तों कैंडिडेट इस फॉर्म को भरेंगे। जैसे कि मैंने बताया मेल फीमेल दोनों के लिए वैकेंसी है और ट्वेल्थ पास भी दोस्तों आपका वैकेंसी है, ठीक है। ये आप लोगों ने समझ लिया। एज की हम बात करें ना दोस्तों, भैया 18 साल मिनिमम, मैक्सिमम आपका 25 साल। ये किसके लिए है दोस्तों? अनरिजर्व और दोस्तों ईडब्ल्यूएस के लिए है। बाकी आप ओबीसी हैं तो भाई तीन साल का छूट, यानी कहने का मतलब क्या है, 18 साल से लेके आपका 28 साल तक, ठीक है। एससी है, एसटी है तो आपको पाँच साल का छूट मिलता है, यानी दोस्तों 18 साल से लेके आपका 30 साल तक एज हो जाता है। तो एज में मुझे नहीं लगता कि भाई कंफ्यूजन हो। अब आप लोग पूछोगे सर एज जो है ना, एज की गणना कब से, मतलब एज लिमिट कब से, एज कब से काउंट हो रहा है। जो नोटिस है ना दोस्तों, पहले मैं वो आपको दिखा देता हूँ।
दोस्तों ये मैं आपको नोटिस दिखा रहा हूँ, border security force BSF short advertisement for the direct recruitment of दोस्तों असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, स्टेनोग्राफर और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में वैकेंसी निकाला गया। तमाम जितना भी सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस है ना, उसके माध्यम से वारंट ऑफिसर हो गया, पर्सनल, पर्सनल असिस्टेंट है, हवलदार, क्लर्क, ये सब सारा चीज़ें आसाम राइफल दिया गया एग्जामिनेशन 2024। भैया ओपनिंग डेट कब से फॉर्म स्टार्ट हो रहा है? नौ छः से, नौ तारीख छठा महीना यानी जून से। लास्ट डेट है आठ सात तक, जुलाई तक। अब देखो यहाँ पर सारा कुछ आपको पोस्ट पहले बताते हैं कितना कितना कैटेगरी वाइज पोस्ट है, जैसे जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी का टोटल दोस्तों मेल फीमेल का भी पोस्ट है। ये दोस्तों पहला जो है ना, ये एसआई वाला पोस्ट है, ठीक है, स्टेनो का। इसमें कम वैकेंसी था दोस्तों, तो इक्कीस, सत्रह, छप्पन, एक सौ छियालीस, तीन है कैटेगरी वाइज। यहाँ पर देख सकते हो मेल फीमेल का यहाँ पर दोस्तों स्पष्ट रूप से लिखा गया है, ठीक है। अब हेड कांस्टेबल का आप लोग देखना चाहते हो तो देखो हेड कांस्टेबल में भैया जेंडर यहाँ पे मेल फीमेल मिलाकर अनरिजर्व, जनरल का एक सौ दस, ई डब्ल्यू का सत्ताईस, ओबीसी तिहत्तर, एस सी का इकतालीस, एस टी का इकतीस, दो सौ बेरासी टोटल है। बीएसएफ में तीन सौ दो है कैटेगरी में, जहाँ पर मिलाइए मेल फीमेल दोनों का एक ही में इंक्लूड करके लिखा गया। आईटीबीपी मेल फीमेल अलग अलग है एक सौ तिरसठ। सीआईएसएफ सबसे ज़्यादा वैकेंसी है, इसमें बच्चा रुचि रखेगा। और आप लोग हमसे ये भी पूछ सकते हो ना कि सर क्या सभी पोस्ट के लिए जितना भी पोस्ट यहाँ पर है ना सब में भर सकते हैं क्या? देखो क्योंकि ये बीएसएफ के माध्यम से निकाला गया है, तो जहाँ तक मुझे लगता है ना दोस्तों इसका प्रेफरेंस आपको चूज करवाएगा भाई एक नंबर पर क्या रखते हो, दो नंबर पर क्या, अलग अलग फॉर्म नहीं, आपको फॉर्म एक ही भरना होता है। जहाँ तक इसका हिस्ट्री रहा है, इतिहास रहा है, तो फॉर्म एक ही भरना होता है, प्रेफरेंस अलग अलग होता है। नौ तारीख को एग्जैक्ट पता चलेगा। प्रेफरेंस भी डालना होगा ना तो दोस्तों मुझसे पूछिए तो पहला नंबर पर आपको सी आई सब डालना है, क्योंकि इसमें ऑफ मतलब ये बोल सकता हूँ एयरपोर्ट पर ड्यूटी रहता है, ठीक है। एयरपोर्ट पर ही दोस्तों जो ड्यूटी रहता है, बड़ा बड़ा मेट्रो स्टेशन हो गया, बड़ा बड़ा दोस्तों फैक्ट्री हो गया ना, केंद्र सरकार का वहाँ पर रहेगा। और वैसे भी दोस्तों आप आप कंप्यूटर पर काम करोगे, हेड कांस्टेबल का काम होता है ना, कंप्यूटर पर ऑफिस में काम करोगे तो ज़्यादा फील्ड वाला ड्यूटी रहेगा नहीं। तो ये अच्छा शानदार मौका है दोस्तों। बाकी देखो यहाँ पर दोस्तों फिजिकल के बारे में कुछ, क्योंकि शॉर्ट नोटिस है ना, दस परसेंट वैकेंसी एक सर्विस मैन के लिए रिजर्व है, बाकी संख्या बढ़ा और घट सकता है हर वैकेंसी में। अब आपका मन में सवाल आएगा, देखो पहले मैं क्लियर करता हूँ फिजिकल, इसमें दोस्तों रनिंग वगैरह पहले कभी भी नहीं हुआ है, तो इस बार भी रनिंग का कोई मतलब संभावना है नहीं। आप लोग पूछ सकते हो सर सैलरी कितना मिलेगा, देखो सैलरी बताते हैं, उसके बाद फिजिकल वगैरह सारा कुछ आपको जानकारी दे देंगे। सैलरी की बात करें तो हेड कांस्टेबल की बात करें ना तो भैया पैंतीस से लेकर चालीस के बीच में, ठीक है, आपका सैलरी मिलेगा। एसआई की बात करें चालीस से दोस्तों आपका पैंतालीस के बीच में सैलरी रहेगा, हज़ार की बात कर रहा हूँ, ये अच्छा खासा सैलरी है और ऑफिस में काम करोगे। देखो हाइट 165 क्योंकि बीएसएफ दोस्तों रिक्रूटमेंट एजेंसी है और तमाम अर्धसैनिक बलों में ऐसा पहली बार निकाल रहा है ना, तो बीएसएफ आपका खुद निकालता था दोस्तों। ये अलग से तमाम फोर्सेस का बीएसएफ के माध्यम मतलब रिक्रूटमेंट एजेंसी बीएसएफ होने वाला है, ठीक है। चलो तो ये चीज़ें हैं, ये अलग से निकाला जा रहा है दोस्तों। तो ये जहां तक मुझे लगता है इसमें दोस्तों आप लोगों को जैसे मैंने बताया फिजिकल में दोस्तों आपका रनिंग वगैरह नहीं होता, हाइट 165 लग सकता है, फीमेल के 155, एसटी है तो एक बासठ पॉइंट फाइव और 150 फीमेल में। बाकी सिलेबस में दोस्तों देखो, क्योंकि बीएसएफ का मैं सिलेबस आपको कवर कर देता हूँ, एक अलग एक सेपरेटेड video और बनाऊंगा उसमें कवर करूंगा। देखो जिसमें 4 से 5 सब्जेक्ट पूछेगा। एक तो दोस्तों क्लरिकल एप्टीट्यूड रहता है, करंट अफेयर में समझ लीजिएगा, क्लरिकल एप्टीट्यूड रहेगा 20 क्वेश्चन, मैथ रहेगा 20 क्वेश्चन, रीजनिंग रहेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें तो दोस्तों आपका हिंदी इंग्लिश ऑप्शनल होता है, कोई एक क्वेश्चन होता है, तो ये चीज़ें होता है और कंप्यूटर से 20 क्वेश्चन पूछ सकता है। ये अभी 100% श्योर नहीं है। बाकी सैलरी मैंने बता ही दिया आपको, तो ज़्यादा कुछ इसमें दोस्तों है नहीं। फिजिकल वगैरह में हाइट वगैरह मैंने कवर कर दिया। टाइपिंग टेस्ट भी होता है, 35-30 का स्पीड होता है, आपको चूज करना होता है। बाकी 80 का दोस्तों आपका एएसआई के लिए होता है। तो ये चीज़ें हैं दोस्तों मैंने बता दी। तो अलग अलग प्रकार का पोस्ट है ये, जैसे मैंने बताया ना, यहाँ पे देखो दोस्तों जो हेड कांस्टेबल में है उसमें दोस्तों हवलदार और क्लर्क का भी पोस्ट शामिल है। और एसआई में अगर बात करें ना दोस्तों स्टेनोग्राफर में वारंट ऑफिसर, जिसको पर्सनल असिस्टेंट भी आपको बोल सकते हो, वो चीज़ है। तो ये शानदार और झकास वैकेंसी दोस्तों साल में कभी आपको एक बार या 1.5 साल 2 साल पर एक बार देखने को मिलती है। तो ये शानदार और ऑफिशियल दोस्तों आप लोग बोल सकते हो। 9 तारीख से तो आपको सारा जानकारी मिल जाएगा। अगर कुछ चेंजेस होता है तो एक सेपरेट video बनाऊंगा, उसमें आप लोग देख लीजिएगा।
देखिए दोस्तों नोटिस मैंने आपको सारा कुछ दिखा दिया, ये शॉर्ट नोटिस है, 9 तारीख को फुल नोटिस आएगा, उसमें सारा आपका बताया जाएगा। लेकिन हमें पता है कि ट्वेल्थ पास पे ही होता है एज वगैरह सारा, क्योंकि पिछला साल भी ये वैकेंसी निकला हुआ था, तो ये जानकारी मैंने दिया। एक और दोस्तों हम आपको सेपरेटेड video बनाएंगे, उसमें दोस्तों आपका आपका सिलेबस क्या रहता है, रनिंग वगैरह सारा कुछ अलग से बता देंगे, क्योंकि ये दोस्तों क्योंकि शॉर्ट नोटिस में जानकारी नहीं दिया गया इसलिए नहीं बता रहे, एक अलग से आप video बनाएंगे उसमें आपको सारा जानकारी मिलेगा। तो ये दोस्तों इस साल का अगर हम मुझसे पूछो ना तो भैया अभी तक अर्धसैनिक बलों में सबसे मस्त वैकेंसी बोल सकते हो दोस्तों, ठीक है। तो ये अच्छा खासा आपका पोस्ट भी है, जैसे कि उम्मीद था कि भैया वैकेंसी जल्द आने वाला है, भैया इलेक्शन खत्म, नोटिस शॉर्ट आ गया, 9 तारीख से आपका फॉर्म भरा जाएगा, भैया खुश हो जाओ आप लोग, ठीक है। तो ये डिटेल्स आपको मैंने प्रोवाइड करवा दिया। कोई सवाल पूछना हो, कोई डाउट हो, भैया कमेंट बॉक्स किसके लिए बनाया, आपके लिए बनाया ना, कमेंट के माध्यम से पूछिए। और एक चीज़ और बता दूं, चैनल को दोस्तों आप लोग जरूर SUBSCRIBE कीजिएगा, और दोस्तों बेल आइकन भी बगल में बना हुआ घंटा का उसको प्रेस कर दीजिएगा, जैसे मैं video डालूंगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो वो जरूर कीजिएगा। चलिए, तो ये मैंने आपको डिटेल्स बता दिया, धन्यवाद।